हे दोस्तों, इससे पहले कि ये लेसन शुरू करूं, मैं एक चीज़ बताना चाहता हूं। बहुत जल्दी मैं यूट्यूब पे लाइव आने वाला हूं, जिसमें मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लाइक बिजनेस के ऊपर, अपॉर्चुनिटीज़ जो artist के लिए अवेलेबल हैं इंडिया में, तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आज से पहले I don't think कि किसी ने भी लाइव सेशन पे टच किया है, तो बहुत इंपॉर्टेंट सेशन में करने वाला हूँ यूट्यूब पे लाइव। और इस सेशन में जुड़ने के लिए इस व्हाट्सएप नंबर पे अपना नाम लिख के भेज दो, ताकि आपको मैं अपने जो इन्फॉर्मेशन है, जो टॉपिक्स कवर होंगे और जो टाइमिंग होगी और कब वो सेशन होने वाला है, इसी मंथ पे होगा, बहुत जल्दी होगा, बट कब होगा, कि, कितने, किस टाइमिंग पे होगा, सारी इन्फॉर्मेशन आपको व्हाट्सएप पे डायरेक्टली मिल जाए और आप वो सेशन मिस ना करो। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है बहुत जल्दी, और इस व्हाट्सएप नंबर पे अपना नाम लिख के भेज दो। एंड अब ये Video शुरू करते हैं। तो आज के इस ट्यूटोरियल में मैंने ये वाला portrait बनाया है, ओके, और इस ओल्ड मैन की portrait में मैंने बहुत सारी पॉइंट्स ऐसी डिस्कस की हैं जो आपको बहुत ज़्यादा काम की लगेंगी। देखो, लगभग छः सालों से मैं अपनी एकेडमी को प्रोफेशनली चला रहा हूँ और इन इन सालों में ना मैंने बहुत सारे प्रोफेशनल आर्टिस्टों के साथ काम किया है जो डिग्री के तौर पे Art Art की डिग्री में है, Art के स्कूल में है, या फिर आ, किसी किसी एक फील्ड में प्रोफेशनली काम कर रहे हैं, या फिर Art के टीचर हैं, या फिर होम मेकर्स हैं जो आ, ऐसे हॉबी के तौर पे काम कर रही हैं। जि, जितने भी लोग हैं, बेसिकली जितने भी लोग हैं, उन सबको मैंने Art की ट्रेनिंग दी है। और इस एक्सपीरियंस से मैंने एक चीज़ जानी कि लोग कहाँ कहाँ पे गलतियाँ करते हैं, और इसको जानने में बड़ा मज़ा आता है कि लोग कहाँ कहाँ पे गलतियाँ कर रहे हैं, क्योंकि जब आप ये जानोगे तभी तो बाकी लोगों को और अच्छे से समझा पाओगे, ठीक है। तो मैंने देखा कि 99% लोग मीडियम्स में गलत नहीं होते, फाउंडेशन में गलत होते हैं। तो इस Video को पूरा देखो, अच्छे से सुनते रहना, क्योंकि बहुत सारे पॉइंट्स मैं बोलने वाला हूँ इस पूरे Video के दौरान जो बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपको, आपको समझाएंगे कि कहाँ पे आपको ज़्यादा फोकस करना है, कहाँ पे आपको ज़्यादा टाइम देना है ताकि आपकी इंप्रूवमेंट जल्दी हो, और कहाँ पे आपको कम टाइम देना है जहाँ पे आपके टाइम ज़्यादा वेस्ट हो रही है, उन सब चीज़ों को भी मैं बताऊँगा ताकि आप अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ा सको। आप अपनी जो, आप अपना जो टाइम दे रहे हो अपनी ड्राइंग को, अपने जो प्रैक्टिस को जो टाइम दे रहे हो, वो टाइम ज़्यादा यूटिलाइज हो सके, उससे ज़्यादा आपको नॉलेज मिल सके। ओके, तो ये सारे पॉइंट्स मैं इस पूरे Video के दौरान बताने वाला हूँ, तो पूरा देखना, एंड तक देखना। ओके, अब शुरू करते हैं।
Reyanshh Rahul.
तो यहाँ पे मैं फ्री हैंड पहले ड्रॉ करूँगा, उसके बाद फिर पेंट करूँगा। तो ये वाला मैंने रेफरेंस इमेज लिया है। एंड यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। ये जो रेफरेंस इमेज मैंने ली है, इसको मैं इस्तेमाल करूँगा बेस बनाने के लिए। ओके, और इसको कम्प्लीटली कॉपी नहीं करूँगा मैं, ठीक है। कॉपी करना भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन आज के इस सेशन में, आज के इस लेसन में मैं कॉपी नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मैं कुछ एक्सपेरिमेंट भी करते रहता हूँ अपने बीच बीच में। जब भी मैं कोई पेंटिंग बनाता हूँ थोड़ा बहुत एक्सपेरिमेंट भी करते रहता हूँ। कभी कलर को चेंज करके देखता हूँ मैं, कभी जैसे मैं ये ओल्ड मैन बना रहा हूँ तो दाढ़ी को बड़ा बना के देख लिया, या फिर जो टोपी है उसको छोटा बड़ा कर, थोड़े मतलब एक्सपेरिमेंटेशन में बीच बीच में करते रहता हूँ। और जो अभी आप देख रहे हो मैं फ्री हैंड ड्रॉ कर रहा हूँ, ये मैं लूमीज़ मेथड के अकॉर्डिंग ड्रॉ कर रहा हूँ। आप लोग कई बार मुझसे पूछते हो कि लूमीज़ मेथड सीख लेते हैं उसके बाद हम आ, किसी का चेहरा कैसे बनाएं, तो मैं हमेशा एक बात आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि लूमीज़ जो मेथड है ना, जिससे मैं अभी ड्रॉ कर रहा हूँ, ये आपको कंस्ट्रक्शन देता है, आपको बेस देता है कि आपको आँख, नाक, मुंह, जो ओवरऑल जो हमारा स्कल है, ह्यूमन स्कल है, उसकी जो स्ट्रक्चर है, उसकी जो बनावट है, उसका बेस देता है। उसके ऊपर जो आँख, नाक, मुँह किस तरीके से बनेगी, कितना चेंजेस आएगा, वो हमारे ऑब्जर्वेशन पे डिपेंड करता है और उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी। ठीक है, तो यहाँ पे जो मैंने बनाया है वो बेसिक स्ट्रक्चर है और हेड के ऊपर मैंने बहुत पहले काफ़ी सारी वीडियोस बनाई भी हैं, तो आप मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में ड्राइंग के ऊपर प्लेलिस्ट है उसके वो देखोगे तो आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी। अभी इस वीडियो में आप ध्यान से सुनो, मैं जो जो इंपॉर्टेंट बातें आपको बता रहा हूँ, जो मैं अभी आपको ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, मैंने उसको काफ़ी रियल टाइम रखा है, थोड़ा सा स्पीड मैंने बढ़ाया है हालांकि, लेकिन फिर भी काफ़ी रियल टाइम रखा है ड्राइंग के पार्ट को, ताकि आप ये समझो कि सबसे ज़्यादा टाइम आपको किस जगह पे देना होता है। यहाँ पे जो आप मुझे बनाते हुए देख रहे हो, ये लाइंस जो खींचते हुए देख रहे हो, यहाँ पे मैं सबसे ज़्यादा फोकस कर रहा होता हूँ किसी भी पेंटिंग में, किसी भी आर्ट वर्क में जब भी मैं बनाता हूँ। ये जो एरिया अभी आप देख रहे हो जिसको मैं अभी बना रहा हूँ, यहाँ पे मैं बहुत ही ध्यान से बनाता हूँ, संभल के, क्योंकि कितने भी आर्टिस्टों को आप देखते हो वो किसी भी लेवल पे हों, ठीक है, भले वो चालीस साल से प्रोफेशनली काम कर रहे हों या फिर कितने भी ग्रेट आर्टिस्ट रहे हैं, किसी के साथ ऐसा नहीं होता कि वो जब वो बना रहे हैं और अपने आप सब चीज़ अच्छी बनते जा रही है। जब भी वो ड्रॉ कर रहे होते हैं ना, उनके दिमाग में हमेशा चल रहा होता है कि प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें, कि हाँ मुझे यहाँ पे आँख बनानी है, मैं यहाँ पे लाइन खींचूँ, यहाँ पे मुझे नाक बनानी है, मैं यहाँ लाइन खींचूँ। ये जो क्वेश्चंस है ना, अपने आप को हम बार बार पूछ रहे होते हैं कि कहाँ पे लाइन खींचूँ, लिप्स के लिए कहाँ पे लाइन खींचूँ, ये सारे क्वेश्चंस हम अपने आप को पूछ रहे होते हैं जब भी किसी चीज़ को हम बना रहे होते हैं, और इसी के हिसाब से हम अपनी ड्राइंग को करते चले जाते हैं। अब ज़्यादातर लोग जो गलती करते हैं वो ये होती है कि ये जो स्टेज मैं आपको रियल टाइम थोड़ा सा मैंने स्लो करके दिखाया है, मैं आपको ड्रॉ करते हुए दिखा रहा हूँ, ये जगह को करना काफ़ी बोरिंग सा होता है, मतलब काफ़ी टाइम टेकिंग और थोड़ा ज़्यादा दिमाग लगता है, तो मेहनत ज़्यादा लगती है इस एरिया में जिसको मैं अभी बना रहा हूँ, ठीक है, जहाँ पे बेसिक कंस्ट्रक्शन लाइन बन बन रही होती है। तो यहाँ पे अक्सर लोग हड़बड़ाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसी स्टेज में हड़बड़ाते हैं। आपने भी देखा होगा कि जब भी आप ड्रॉ कर रहे होगे और आप किसी का चेहरा बना रहे हो या कोई भी ड्राइंग बना रहे हो, आपको एक सेकंड के लिए भी अगर लगा कि हाँ मेरी ड्राइंग सही तो दिख रही है, आप तुरंत कलर लेते हो या तुरंत शेडिंग करनी चालू कर देते हो। और ये ह्यूमन टेंडेंसी है, ये मेरे साथ भी होता रहा है बचपन से।
जब भी हमें लगता है कि ड्राइंग सही तो दिख रही है, ये जैसे ही दिमाग में आता है ना कि सही तो दिख रही है, हम तुरंत अगले लेवल पे जाने के लिए रेडी रहते हैं कि तुरंत कलर उठाया, कलर करना चालू कर दिया। प्रॉब्लम यही होती है कि हम टिक के आराम से ऑब्जर्व नहीं करते कि क्या सही दिख रही है, लेकिन क्या सही लग रही है, क्या आँखें एक लेवल पे है, क्या नाक सही लेवल पे है, क्या जो चौड़ाई है, जो चेहरे की चौड़ाई है, जो लंबाई है, क्या वो सही है या कुछ गलतियाँ हैं उसको मैं सुधारूं फिर आगे बढ़ूं। देखो हमारा दिमाग कैसे काम करता है, हमें क्या लगता है कि जब हम शेडिंग ऐड कर देंगे या फिर जब हम कलर ऐड करेंगे तो जो गलतियाँ अगर होंगी भी थोड़ी बहुत तो वो अपने आप ठीक हो जाएंगी, इसलिए हम आगे बढ़ते जाते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है, जितना हम ऊपर के लेवल को ऐड करते जाएंगे, जितना हम डिटेल दे देंगे, जितना हम कलर ऐड कर देंगे, उतना ज़्यादा प्रॉब्लम होगा हमें गलतियों को सुधारने में, अगर इस स्टेज में कोई गलती है तो। इसीलिए मैं आपको बहुत सारे अपने ट्यूटोरियल्स में ड्राइंग का जो पार्ट होता है उसको मैं रियल टाइम रखने की कोशिश करता हूँ। जैसे अभी भी आप देख रहे हो कि मैंने इसको बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं किया है, हालांकि इससे वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, लेसन्स बड़े हो जाते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप सभी तक राइट इन्फॉर्मेशन पहुँचे, सही इन्फॉर्मेशन पहुँचे। और सही इन्फॉर्मेशन से मेरा मतलब यही है कि जब भी आप किसी भी आर्टवर्क को बनाओ ना, तो ये ये स्टेज को हमेशा टाइम दो। अक्सर मैंने ये भी देखा है कि काफ़ी टाइम लैप्स जब बनती है वीडियोस, जहाँ पे हम वीडियो को छोटा करके स्पीड में दिखाते हैं, तो एफर्ट्स नज़र नहीं आता, artist कितना मेहनत कर रहा है उस ड्राइंग वाले हिस्से को कंप्लीट करने में वो नज़र नहीं आता, क्योंकि फटाफट से चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। लेकिन आपको समझना ज़रूरी है, जब आप आप प्रैक्टिकली चीज़ों को करते हो तब आपको समझ आता है कि चीज़ें फास्ट नहीं होती, फटाफट फटाफट कर दिया, चीज़ों में टाइम लगता है। और ख़ासकर जब आप शुरू में हो, बिगिनिंग स्टेज पे हो, क्योंकि देखो अभी मैं इसको ड्रॉ कर रहा हूँ, तीन चार बार मिटाना मिटाने का काम पड़ता है, फिर ये चीज़ें बन जाती हैं, फिर मैं आगे चले जाता हूँ। लेकिन हमेशा से ऐसा नहीं होता है। जब मैं पहले बनाता था तो पचास बार मिटाना पड़ता है, सौ बार मिटाना पड़ता है, फिर भी गड़बड़ होता है, फिर भी हम लगते रहता है कि कहीं गड़बड़ हो रही है, हो रही है, हम मिटा मिटा के मिटा मिटा के करते रहते हैं, ठीक है। लेकिन टाइम के साथ वो मिटाने, जो हम पहले पचास बार मिटा रहे थे, अब दस बार मिटाते हैं, फिर आगे चल के चार बार मिटाते हैं, दो बार मिटाते हैं, तो वो गलतियाँ कम होते चले जाती हैं टाइम के साथ। लेकिन जब हम बिगिनिंग बिगिनर होते हैं, बिगिनर एज ए बिगिनर जब हम देख रहे होते हैं तो हमें क्या लगता है कि हाँ इस आ, इस सर ने तो आ, आ, दो तीन बार मिटाया और कंप्लीट कर दिया, तो मतलब इनके अंदर कोई टैलेंट है, या फिर ये इनको ज़्यादा अच्छे से portrait आता है, मुझसे नहीं हो पाएगा। ये सारे थॉट्स हमारे दिमाग में आते हैं। या फिर हमें लगता है कि इन्होंने तो ज़्यादा मिटाया नहीं, बस बनाया और आगे बढ़ गए और इनका सही भी बन गया, तो मतलब ये स्टेज में ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए।
यही पे प्रॉब्लम चालू होती है। जो भी मैं अभी बना रहा हूँ, आप देखो कि कैसे बना रहा हूँ मैं। आराम से मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि कहाँ पे आँख आनी चाहिए, कहाँ पे नाक आनी चाहिए, कितना चौड़ा होगा, कितना पतला होगा। आराम से इस स्टेज को पूरा एंजॉय करो। जितना ये स्टेज आपका अच्छा होगा ना, आगे चल के कलर ऐड करते समय, डिटेल्स ऐड करते समय उतनी ही कम मेहनत करनी पड़ेगी, उतना ही कम स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो इस स्टेज को आराम से ऑब्जर्व करो। अब जो भी चीज़ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये पेपर, ये मटेरियल, उन सब पे ज़्यादा फोकस मत करना क्योंकि वो मायने नहीं रखेंगे, ठीक है। पेपर जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वो Canson का है एंड इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इस पे मैं oil painting करता हूँ, oil painting के लिए काफ़ी अच्छे हैं, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चेक कर सकते हो। और पेंसिल में यहाँ मैकेनिकल पेंसिल इस्तेमाल कर रहा हूँ टू एम एम की, स्टेडलर की, बट पेंसिल डजेंट मैटर। और oil painting, ऑयल पेंट जो मैं इस्तेमाल करूँगा अभी वो विंसर न्यूटन के करूँगा, लेकिन कैमल के मैं इस्तेमाल करता आया हूँ। तो ये सब जो मटेरियल के, मटेरियल के आसपास जो दिमाग घूमता है उसको एक बार के लिए रोकना, क्योंकि वहीं पे हम अगर अटक गए तो हम मेन मुद्दे से भटक जाएंगे। मेन मुद्दा ये है कि आपको अपनी स्किल डेवलप करनी है, अपनी जो ड्राइंग स्किल है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। और जो मैंने बोला था कि टाइम वेस्ट वाली बात, टाइम वेस्ट आप मत करना मटेरियल्स को खोजने में कि कौन सा मटेरियल बेस्ट है या फिर कौन सा पेपर बेस्ट क्वालिटी का है, या फिर कैसे हम और ज़्यादा बारीकी ऐड करते हैं, किसी पेंटिंग में कितना डिटेल जा सकते हैं। ये सब जो बातें हैं ये आपका टाइम वेस्ट करेगी, खासकर अगर आप अभी शुरुआत कर रहे हो तो, ठीक है। तो आप अभी भी देखो मैं ड्राइंग कर रहा हूँ और बस देख रहा हूँ कि कौन सी लाइन कहाँ पे बननी चाहिए, ठीक है। ये नहीं कि ड्राइंग हो गई तो फटा फटाफट से कलर उठाया और करना चालू कर दिया। हर एक प्लेन को समझना ज़रूरी है कि ये फ्रंट प्लेन है, ये साइड प्लेन है, और ये आप कैसे समझोगे, जितना ज़्यादा आप ड्रॉ करोगे, जितना ज़्यादा आप ऑब्जर्व करोगे, ठीक है। और ये भी आपको समझना ज़रूरी है कि ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ portrait पे ही सारी चीज़ें सीखो। जो चीज़ें मैं आपको अभी बता रहा हूँ, जिस तरीके से मैं इसको ध्यान से ड्रॉ कर रहा हूँ और आपको रियल टाइम में ड्राइंग बता रहा हूँ कि ड्राइंग को आपको आराम से करना है, वैसे ही हर एक चीज़ में किसी की भी ड्राइंग हो, किसी सिंपल सब्जेक्ट हो या कोई भी कितना भी आसान चीज़ हो, वहाँ पे आप आराम से टाइम लो। ड्रॉ करने के बाद मैं इसको अभी एक लेयर करूँगा इसके ऊपर। ये वाइट एक्रिलिक पेंट मैंने लिया है, कैमल का है, तो brand doesn't matter, white acrylic paint है, ये याद रखो, ओके। और इसके ऊपर थोड़ा पानी किया मैंने, इसको थोड़ा लिक्विड किया। बेसिकली मैं अपने पेपर को प्राइम कर रहा हूँ। अब समझो, मैंने आपको पहले प्राइम करना बताया है अपनी पहले वीडियोस में, अगर आपको नहीं पता तो मेरी oil painting की playlist में जाके देख लो। वहाँ पे मैं पहले प्राइम करता हूँ फिर उसके बाद ड्रॉ करता हूँ, लेकिन यहाँ पे पहले ड्राइंग की उसके बाद प्राइम किया। दोनों ही केस में कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात यही है कि ऑयल पेंट के लगने से पहले प्राइम होनी चाहिए। ड्राइंग करने से पहले हो या बाद हो मैटर नहीं करता। यहाँ पे ड्राइंग देखो आर पार दिख रही है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको देख के क्लियर रहनी है। तो यहाँ पे मैंने प्राइम कर दिया, अब इसके ऊपर हम ऑयल पेंट स्टार्ट करेंगे। एक बहुत बड़ी गलती जो लोग करते हैं ना, वो ये सोचते हैं कि portrait को हम सीखें, portrait में ही हम इंप्रूव करें, portrait को अच्छा करें। बट अंडरस्टैंड, जब तक आप फाउंडेशनल लेवल से काम करना चालू नहीं करोगे, अगर आप प्रपोर्शन जजमेंट कर रहे हो, अगर आप लाइव ड्राइंग करना सीख रहे हो, समझ रहे हो, लेकिन अगर आप स्टिल लाइफ नहीं कर रहे हो, अगर आप अपने घर में बैठे हो कोई सामान रख के उसकी ड्राइंग नहीं कर रहे हो, तो आप ये मत सोचो कि आप सिर्फ portrait की ड्राइंग सीख के ही portrait बना लोगे, ठीक है। ये बहुत बड़ी गलतफहमी है। कई लोगों को मैंने देखा है कि उनका स्टिल लाइफ और इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं है, लैंडस्केप बनाने में इंटरेस्ट नहीं है, portrait में इंटरेस्ट है, विच इज़ रियली ओके, क्योंकि मेरा भी portrait में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहा है बाकी सब्जेक्ट मैटर के कंपैरिजन में। बट एक चीज़ मैंने समय के साथ सीखी है, समझी है कि हमें सब चीज़ों को इंपॉर्टेंस देनी ज़रूरी है। अगर हम अपने स्टिल लाइफ को या फिर बाकी जो नॉर्मल लाइफ में हम नेचर को देख के लाइफ स्टडी कर रहे हैं, उन सबसे भी हमारा portrait इंप्रूव होता है इनडायरेक्टली, हमें पता भी नहीं चलता और हमारा portrait इंप्रूव हो जाता है। क्यों? क्योंकि हम प्रपोर्शन जजमेंट की एबिलिटी जो है वो हमारी इंक्रीज हो जाती है। हैंड आई कोऑर्डिनेशन जो बोलते हैं, जो हम देख रहे हो हमारा हाथ जो बना रहा होता है, हमारा जो कोऑर्डिनेशन है वो इंप्रूव होता है जब हम स्टिल लाइफ बना रहे होते हैं या फिर लाइफ स्टडी कर रहे होते हैं। तो इन सारी चीज़ों से भी हमारा portrait का जो जजमेंट है, portrait की जो ड्राइंग है वो भी इंप्रूव होती है, ठीक है। तो ये मत समझना कि सिर्फ portrait पे ही हम काम करेंगे तो portrait सीख जाएंगे, नहीं, सारी चीज़ों पे फंडामेंटल्स, आर्ट के प्रिंसिपल्स जो भी हैं, वैल्यूज़, ओके, प्रपोर्शंस, ये सारी चीज़ों पे काम करना ज़रूरी है ताकि आपका portrait भी अपने आप इंप्रूव होता रहे। तो यहाँ पे मैं बैकग्राउंड से शुरुआत कर रहा हूँ। बैकग्राउंड पे मैंने रफली कलर दिया। उसके बाद जब मैं चेहरे को कलर कर रहा हूँ तो पहले डार्क एरियाज़ को मैंने कर दिया, ओके। तो जैसे मैंने आपको पहले भी वीडियोस में बताया है, पहले मैं फर्स्ट लेयर दूंगा, बेसिक बेसिक कलर दूंगा, बहुत ज़्यादा डिटेल्स या बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं करनी मुझे, एकदम सिंपल वे में पहला लेयर कर रहा हूँ, सिंपल, बहुत ज़्यादा वेरिएशन ऐड नहीं कर रहा हूँ इस स्टेज में। और जैसे ये स्टेज कंप्लीट होता है, पहला लेयर जब ख़त्म होता है, तो अगले स्टेज पे हम और ज़्यादा डिटेल्स ऐड करेंगे। डिटेल्स इन द सेंस जो वॉल्यूम्स हैं या फिर जो एडिशनल चीज़ें हैं, जो वॉल्यूम है बेसिकली, ठीक है, ट्रांजिशंस हैं, वो हम नेक्स्ट लेवल पे ऐड करेंगे, नेक्स्ट स्टेज में ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं बेसिक कलर दे रहा हूँ। और ब्रश की अगर मैं बात करूँ तो ब्रश मैंने रफली इस्तेमाल किया है। ब्रश की ब्रांड मैं अब देखता नहीं हूँ, तो ब्रश के ऊपर काफ़ी लोग सवाल पूछते हैं, तो मेरा हमेशा यही जवाब रहता है कि ब्रश डजेंट मैटर, उसके बाल मैटर करते हैं, उसकी ब्रांड मैटर नहीं करती, ठीक है।
तो ये स्टेज को मैंने क्विकली रखा है ताकि आप एक ओवरऑल आइडिया ले सको कि क्या इंपॉर्टेंट है, ताकि आप जब अपना खुद आर्टवर्क बनाओ तो आपको पता रहे कि आपको कैसे आगे बढ़ना है। मेन ये जगह में सुंदरता आनी चालू होती है, ठीक है। अभी जब आप देख रहे हो तो इस जगह में portrait हो या कोई भी सब्जेक्ट मैटर हो, इस जगह में सुंदरता आनी चालू होती है। और यही कारण है कि लोग इस स्टेज तक पहुंचने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं कि हाँ ये जगह में आएंगे तब जाके हमें हमारे वर्क में भी मज़ा आएगा। बट बिलीव मी, जब आपका शुरू वाला स्टेज जहाँ पे चीज़ें बोरिंग लग रही थी, जहाँ पे ज़्यादा मेहनत लग रही थी, जहाँ पे मज़ा नहीं आ रहा था, अगर वहाँ पे आपने धैर्य के साथ, पेशेंस के साथ चीज़ों को सुधार के, कंस्ट्रक्शन लाइन, ड्राइंग सब कुछ सुधार के काम किया, तब जाके इस स्टेज में असली मज़ा आता है, ठीक है। इस स्टेज में तब जाके असली मज़ा आता है। उसके बाद जब जब आप चीज़ें ऐड करोगे वो चीज़ें बिगड़ेंगी नहीं, सुधरेंगी। जब भी आपका, अगर आपका बेस आर्ट के प्रिंसिपल शुरुआत में जब आप ड्रॉ कर रहे हो, अगर उस समय वो क्लियर नहीं है, जब आपका बिल्डिंग का वो बेस मजबूत नहीं है, तब आप जितनी भी ऊपर मंजिलें बनाते चले जाओ वो बिगड़ेंगी ही, वो गिरेंगी ही, ठीक है। इसलिए हमेशा मैं कोशिश करता हूँ कि आपको ड्राइंग के स्टेज का इंपॉर्टेंस बता सकूँ। तो स्टेप वन यही है कि आप अपनी ड्राइंग की जो कंस्ट्रक्शन लाइन है उसको सबसे ज़्यादा फोकस दो, उसके एंगल्स, उसकी प्रपोर्शन सबसे ज़्यादा फोकस दो। उसके बाद जब आपका ड्राइंग का वो कंस्ट्रक्शन सुधरे, उसके बाद फिर उस ड्राइंग को देखो सेकंड स्टेप में कि और कुछ सुधर सकता है क्या, और कोई ड्राइंग ऐड सुधारी जा सकती है क्या। थोड़ा टाइम दो, कहीं से घूम के आओ, फिर से देखो ड्राइंग में कुछ गड़बड़ है क्या, ड्राइंग में कुछ गड़बड़ है क्या। जब आपको लगे कि हाँ ड्राइंग अब अच्छी बन रही है, ड्राइंग ओवरऑल जो लाइंस है वो सही लग रही है, जो बेसिक फंडामेंटल्स है वो सही लग रहे हैं, उसके बाद फिर आप पेंटिंग के ऊपर आओ या फिर शेडिंग के ऊपर आओ या डिटेल जो भी आप करना चाहते हो, ठीक है। Oil painting हो या कोई भी पेंटिंग हो, वो स्टेज आगे आता है, तो पहले से उस पर फोकस मत करना, ओके। जो लोग डायरेक्टली पेंट लेके ड्रॉ करते हैं, डायरेक्ट पेंट लेके भी portrait बनाते हैं, वो भी दिमाग में पहले वो शुरू के कंस्ट्रक्शन लाइन और शुरू के जो बेसिक लाइंस होती हैं उसके ऊपर ही फोकस करते हैं। तो ये चीज़ें एक बहुत इंपॉर्टेंट है आपको समझनी। अभी मैं सेकंड लेयर ऐड कर रहा हूँ और ये जो मैं बना रहा हूँ ये बिल्कुल भी डिटेल्ड वर्क नहीं है। कई लोगों को, आप लोगों को लग सकता है कि मैंने डिटेल काम किया, लेकिन ये डिटेल वर्क नहीं है, ये रफ स्केच है। इसको स्केच बोलते हैं, जहाँ पे मैं स्ट्रोक्स दे रहा हूँ, क्विकली portrait बना रहा हूँ। तो ये portrait एक स्केच है और ये स्केच तभी स्ट्रांग होता है जब आपकी ड्राइंग और आर्ट के प्रिंसिपल स्ट्रांग हो। तो आई होप कि आपको चीज़ें समझ में आई हो और यही स्टेप अगर आप फॉलो करते हो, तरीके बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन हर तरीके में ड्राइंग और फंडामेंटल वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं। तो यही चीज़ है जो आपके वर्क को बहुत आगे लेके जाएंगी।
तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो। एंड ये व्हाट्सअप नंबर मैं जो दे रहा हूँ इस पर अपना नाम लिख के भेज दो। आ, आपने पहले ही भेजा हुआ है तो इट्स ओके, अगर आपने अभी तक नहीं भेजा है तो ज़रूर भेज दो। जो लाइव सेशन होगा उसकी टॉपिक क्या होंगी, उसकी टाइमिंग क्या होगी, कब होगा, सारे डिटेल्स आपको व्हाट्सएप पे डायरेक्टली मिल जाएगी ताकि आप मिस ना करो। तो ये व्हाट्सएप नंबर है, अपना नाम आपको लिख के भेजना है बस। तो मुझे कमेंट में बताओ कि कौन कौन से टॉपिक्स आप चाहते हो कि मैं कवर करूँ, टच करूँ, ठीक है। एंड आपके कमेंट्स, मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ, लिटरली सारे एक एक कमेंट्स पढ़ता हूँ। मैं भी सबकी रिप्लाई नहीं देख पाता बट पढ़ता सब कुछ और उसी से मुझे समझ आता है कि आप लोगों को क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है और उसके ऊपर मैं वीडियो लाने की कोशिश करता रहता हूँ। ओके, तो कमेंट में ज़रूर बताना। आप मिलेंगे अगले वीडियो में। Till then take care, do what you love and love you all.